मद्धिप्रदेश सरकार का बजट आने वाला है, मोहन सरकार का जो बजट आएगा उसमें किसानों को भी कई उम्मिद रहती है, क्योंकि इस बजट में हर वर्ग के लिए सरकार कुछ न कुछ लाबकारी योजनाय, लाबकारी प्रावधान करती है, तो किसानों को भी इस बार मद्धिप्रदेश सरकार से अच्छे पेकेज, अच्छी योजनाय और अच्छे लाबकी उम्मिद है, क्योंकि किसानों का अगर मुनाफ़ा होगा, खेती में आए बढ़ेगी, तो निश्चित तोर पर मद्धिप्रदेश का विकास होगा, आम सारे किसान भाई हैं, बहने हैं, और इनसे ही बातचीत करेंगे कि आखिरकार मद्धिप्रदेश सरकार के आने वाले बजट को लेकर, वो क्या सोचते हैं, आजकल किसान भी है, आप देख सकते कि तकनोलेजी के साथ-साथ आधुनिक तरीके से खेती कर रहा है, तो जैसे किसान भी खरीटता है, और वड़ा खरीटता है, या किसान को खाद लगता है, उस पर सबसीडी बढ़ाई जाए, बीज पर भी सबसीडी रहे, किसान जो रिणन लेता है, उसमें भी सबसीडी मिले, दूसरा जल सरक्षन के लिए सरकार को और नियम अच्छे करने चाह है, उसमें बहुत छूट दी जाए, जिससे जो उर्यूरिया की जो उप्योग है, वो कम हो, जिससे खेती घेरीली और मिट्टी खराब हो रही है, खराब नहीं हो, किसानों की मिट्टी का परिक्षन हो, उसमें सुधार कैसे आए, ये सारी सरकार को बजट में प्लानी क्या ह किसान की मद्यप्रदेश सरकार का जो बजट है, उस बजट में क्या लाव होना चाहिए, किसानों को क्या मिलना चाहिए? है और सबक है और इसकान के लेए किसानों के लिए क्या सोचते हैं आप बजट को लेकर आप लोग जागरुक किसान हैं लगातार जो है बहतर ही हो रही है सबसे पहले तो सरकार को बजट में ब्रद्धी करना चाहिए किसानों के लिए जो बजट है अभी सभी का इस्तर मुचा हो गया है लेकिन किसान आज भी उसी इस्तर पर रखा गया है लेकिन किसानों की चीज़ां को आज भी उसी इस्तर पर रखा गया है सरसों जो आज से आट साल पहले पांच साल पहले भी पांच या रुपे च्छा रुपे आठ या तक बगी आए पांच या रुपे बिक रही है तो शमर्तनमूल में भी ब्रद्धी होना चाहिए और किस भी आफ से की जो रिटें हैं वो कम है क्योंकि किसानों के जितनी भी आमनतनी होती है इसी कि झीजान जो नीजे चीजरियों ही पानी की विवेश्टा करना चाहिए। पानी कमल ले आएके ठीक हो। और वारा माहरा की तीरे मीरे दवाई। बहुत ज्यादा विल्ली लग रही है। विल्ली बहुत कम आ रही है। लाट भी कट जाती है। विजली की उपलबता बढ़ाना चाहिए किस तरह के हालाद बन रहें बजट में आप क्या चाहते हैं किसान के लिए खाद लेने के लिए सरकार को वच्छित करना चाहिए कि उसनको आसानी से खाद मिले और वो अपनी खेती करें और उनके करें लेगें तो निश्चीत तोर पर कई किसान है युवा किसान भी इन से जा साय बरसाथ से उसके लिए बजट में आप को आना चाहिए और जो मौआप जी की दिक्क्त तोर उस तेगाए को किसानों को नुकसान होता उसका बनलब उसका बूतों मिले बर पाई यहां अम्मा क्या सोचते हैं आप खेती बाड़ी को लेकर बजटाने वाला जाओगी क्या कहना चाहते हैं कि महाई रही है वह मद्द आई होना चाहिए कात कुरे की और काव की क्या सोचते हैं जब आप जो बजट आ रहा है मद्द प्रदेश सरकार का क्या चाहते हैं आप किसानों हम मद्द सरकार से चाहते हैं कि जो किसान दिन रात मेनत करता है और फसल को बड़े तरीके से उसको मेनत करके उगाता है उनको उनका ओच हमूल नहीं प्राप्त होता जैसे कि बरसाथ हो जाती है किसान बहुत मेहना करके उस फलकों होगाता है उसके बरसात के बाद वह नश्ट हो जाता है इसके लिए उनको बीमा एक बीमा जैसी सुब्दा उबलत कराने चाहिए जैसे कि कुछ गाउं में पन जाते हैं कि नेर का पानी आता है नेर के पानी से इस चाहिए होती है उस नेर का पानी समय पे नहीं दिया जाता इससे बजल का नास भी होता है और बजल समय पे नहीं उपाती नेर के आसपास रोड बनना चाहिए कुछ गाउं में अपन जाते हैं कि नेर का पानी आता है नेर के पानी से इस चाहिए होती है उस नेर का पानी समय पे नहीं दिया जाता इससे वसल का नास भी होता है और वसल समय पे नहीं हो पाती नेर के आसपास रोड बनना चाहिए और यहां पर बिजली के सुद्धा नहीं किसान का बिल इतना रख देते हैं कि वो उसकी जमीन पूरी बीली में ही डूप जाती है तो इसलिए मद्वित सरका से हम निविदन करना चाहते हैं कि जादा से जादा स्वरूर्जा पर फोकस दें और किसानों को सबसेटी के साथ सवरूरजा का लाभ दिलवाएं और जहां पर नहरे हैं जहां पानी नहरों को पक्का करा जाएं और उसके बगल से रास्ता भी डाला जाए खाद आज चरम किछिवा पर है खाद आता है 700 रुपे कॉर कमेडी के लिए बनाप कर इसका किसानों को लाब दिया जाएं और उच मूल में जो भषवाग आते हैं उनका मूल दन बढ़ाइजा जाएं, क्यूंकि आज किसान जी जान से मेरा करता है, उनको उसका उच्छ मूल नहीं मिल पाता है, इसलिए किसान परिशान है आपी बताइए कि नहरे जरूरी है, बांध गौले जिले में हैं लेकिन शम्ता कम है बिलकुल निश्यत तोर पर नहरों का बड़ा जाल विशना चाहिए, और पानी की उपलब्दता की सरकार को गिवस्ता करनी चाहिए, पानी का बंडारन बड़े जिससे नहरों में पानी जाए और जो बांध का पानी उपयोग में आता है, उससे खेत की मिट्टी खराब नहीं और मिट्टी सही रहे, इसके लिए अच्ष्वक्ष पानी का और बानों के पानी का और बरसा का जो जल है, इसको कैसे भी संरक्षित करके जी उपयोग हो जिससे बूजल इस तर भी बड़े तो निश्चित तोर पर कही न कई मद्धिप्रद्यफ सरकार के आने वाले बजट से किसानों को कही उम्मीद है, किसानों का कहना है कि सोर उर्जा के लिए किसानों को लिए संसाधन उपलब्द कराए, इसके अलावा सीचाई के साधन बढ़ाए, साती खाद बीज और जो के बढ़ाने के लिए किसान चाहते कि सोर उर्जा पर सरकार का ज्यादा फोकस होना चाहिए, उसमें किसानों को और भी सबसीडियो रात मिलना चाहिए, ताकि किसानों को जो है खेती का धंदा, लाप का धंदा बन पाए, और वहीं आम लोगों को भी अच्छे जो उत्पाद ह चाहिए वो फसल हो, चाहिए सबजिया हो, चाहिए अनाज हो, वो बहतर मिल पाए, तो इन किसानों की जो मांग है यह जो इच्छा हैं मद्रदेश के बजट को लेकर यह हमने आपको सुराई है, आगे और भी किसी वर्ग से बात करेंगे और वो क्या चाहता है बजट पर य अगे भी आपको दिखाएंगे, सुशिल कोशिक, News 18, ग्वालियर